Pet Guru का नया एपिसोड और आपका स्वागत करता हूं मैं अज्जू, आप लोगों का दोस्त। दोस्तों अब नए नए वीडियोस आएंगे, फजल भाई की सीरीज चल रही है, उसमें थर्ड एपिसोड है। पहला वेजिटेबल वर्सेस फ्रूट, सेकंड हमने काइक के बारे में बताया और तीसरा एपिसोड जो है ये हम रेड कॉलर लोरी के बारे में बताएंगे, जिसका नाम हमने रखा है मुगेम्बोर। इसका क्रेडिट ज्यादा है, ठीक है।
सोहेल भाई मंसूरी।
तो अस्सलाम वालेकुम।
एक्चुअली उन्होंने वालेकुम अस्सलाम। ये जो इसका एक्चुअली मैंने इसका डीएनए कराया, डीएनए कराया तो मेल है।
ठीक है,
तो अब इसका जो नाम है ना वो ये इसका बोला था कि भाई रेम्बो, लेकिन रेम्बो तो कैसा है, रेम्बो एक खुद लॉरी की एक, एक स्पीसीज है।
रेनबो, ओके,
तो फिर उन्होंने ही रेम्बो भी उन्होंने ही बताया और फिर बाद में मुगम्बो भी उन्होंने ही बताया, तो फिर मेरे को भी अच्छा लगा, तो मैंने इसका नाम रखा है मुगेम्बो।
हाँ सही है, सही है। और दोस्तों लास्ट वीडियो जो है पुष्पा के ऊपर आया है। पुष्पा का डायलॉग है झुकेगा नहीं, लेकिन वो बर्ड ऐसा है कि छोड़ेगा नहीं, इंसानों को छोड़ता ही नहीं है वो बर्ड, मेरे पीछे पड़ गया था। ठीक है, तो अब दोस्तों इसके ऊपर हम पूरी डिटेल बात करेंगे। ठीक है, बहुत मजाक हमने किया, लेकिन इसके ऊपर हम पूरी बात करेंगे, इसको क्या खिलाना है, कैसे ये बड़ा होता है, कि कहाँ पाया जाता है। तो ज़्यादातर अब जो है फजल भाई इसके ऊपर आपको रोशनी डालेंगे। जी फजल भाई।
आ, जी आ, ये जो है ये रेड कॉलर लॉरी है और स्पेशली ये पाया जाता है नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में।
ठीक है, हम्म,
नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है वो इसकी स्पीसीज़ को पाया जाता है। इसके अलावा इसको सबसे पहले जो कंसीडर किया था, सबसे पहले जिसे वो बताया गया था वो निकोलस और थॉमस, इन दोनों ने जो है वो उसे 1827 के अंदर, 1827 के अंदर इसको डिस्टिंग्विश किया था।
ओके,
सबसे पहले इसमें ऐसा होता था कि भाई इसको रेनबो लोरी का ही एक स्पीसीज मानने में आता था, लेकिन 1827 के बाद जो है वो उसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स निकालने में आई और ये एक अलग से एक डिफरेंट जो है एक स्पीसीज़ के तौर पे, यानी लॉरी के अंदर या रेनबो लॉरी की कोई स्पीसीज़ नहीं है, बट एक अलग स्पीसीज है रेड कॉलर लॉरी। ये लॉरी में सबसे बड़ी साइज़ में होती है। एक्चुअली ये लॉरी या लॉरी किट, लॉरी किट और लॉरी स्मॉल डिफरेंट है इसके अंदर। लोगों के लिए नॉर्मली क्या होता है, लॉरी और लॉरी किट के अंदर ज़्यादातर सेम वर्ड यूज़ करते हैं, लेकिन इसके अंदर छोटा सा डिफरेंस ये है इनकी टेल का।
हम्म, ओके, हम्म,
इनकी जो टेल है उसके ऊपर से इनकी स्पीसीज के बारे में पता चलता है कि भाई ये लॉरी है या लॉरी किट है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है।
हम्म, ओके। तो ये दोनों अलग चीज है, लोरी और लोरी कैट।
ये जी ये दोनों अलग चीज़ है, लेकिन कंसीडर एक में ही चलता है, मतलब लोग करते हैं।
मुझ मुझे नहीं पता था, मैं लोरी को भी लोरी कैट ही मानता था, मुझे भी दोस्तों नहीं पता था, इतने बर्ड्स कवर करता हूं लेकिन नहीं पता था। और फजल भाई ये रेनबो लोरी से साइज में 19-20 है या इसका किस तरीके से स्पेसिफिकेशन है?
ये ये लॉरी के अंदर सबसे बड़ी बड़ी साइज़ में आता है, रेनबो से बड़ी है, और इसकी भी साइज़ जो है वो अराउंड टेन इंच के आसपास रहती है और इसका वेट जो है अराउंड 140 130 एवरेज वेट जो है इसका 130 140 ग्राम के आसपास जो है इसका वेट रहता है।
रेनबो से भी बड़ी है, ओके, ठीक है, ओके,
इसे रेड कॉलर लॉरी कैट इसलिए कहते हैं आप नज़दीक से अगर मैं आपको बताऊं तो इसके ऊपर के बाजू में जो हमारे जैसे कॉलर होता है, इसके ऊपर के बाजू में यहाँ पर जो भाग है यह रेड कलर है, इसीलिए इसे रेड कॉलर लॉरीकेट कहते हैं
हम्म। हम्म यहाँ पर।
जी।
ठीक है।
और काफ़ी खूबसूरत कलर आता है, बहुत ही ज़्यादा शानदार कलर और ब्राइट कलर में होते हैं। लॉरी वैसे सारे जो है वो खूबसूरत आते हैं और ब्राइट कलर के अंदर रहते हैं।
हम्म। ठीक है।
ये फुल्ली टेम्ड है। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये काफ़ी प्लेफुल बर्ड है, ये काफ़ी इंटेलिजेंट बर्ड होता है लाइक काइक।
हम्म। सही बात है। हाँ। और ये भी जंपिंग बहुत अच्छी सी करते हैं ऐसे।
हाँ, लेकिन ये ये जंपिंग बहुत अच्छे से करते हैं, दोनों पैर के ऊपर ऐसे जंपिंग करते हैं, केज के अंदर केज के बाहर, और काफ़ी इंटेलिजेंट बर्ड रहता है।
हाँ। हाँ।
आपको जो है वो इसको केज जो है वो अच्छी तरीके से क्लोज करना रहता है, क्योंकि ये काफ़ी इंटेलिजेंट है तो ये केज में से निकलने में बहुत माहिर होते हैं, बराबर।
हम्म। हम्म। ओके।
और इसके साथ साथ अगर आप बात करें लॉरी की, तो लॉरी की डिफरेंस की अगर मैं आपको बता दूं, क्योंकि काफ़ी कम लोगों को पता होता है, तो जो लॉरी है उसकी टेल जो है वो वाइड और थोड़ी सी शॉर्ट होती है, बराबर।
हम्म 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 हम्म। ओके।
और लाइक पैरोट, जैसे पैरोट की होती है, वाइट और थोड़ी सी शॉर्ट, बॉडी की कंपेयर में थोड़ी सी शॉर्ट।
हम्म। हाँ। ओके। हम्म हम्म हम्म।
और जो लॉरी की है उसकी जो जो टेल है वो थिन होती है और थोड़ी लॉन्ग होती है, लाइक पैराकिट, जैसे बजीज वगैरह जो है वो पैराकिट में आता है, तो वो भी पैराकिट है।
हम्म। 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 ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो सेम उनके जैसा ये लॉरी जो है रेड कलर पैराकिट है।
ओके।
इसके कलर आप देख सकते हैं, ब्लू टाइप का शेड आता है, ये डिफरेंट डिफरेंट, और नीचे जो है ये बहुत ही खूबसूरत कलर आता है, बहुत खूबसूरत कलर आता है।
हम्म। और टेमनेस में कैसे रहते हैं ये? मतलब जैसे लोगों को अफ्रीकन ग्रे ज्यादा पसंद है, सन कन्योर है, फिर हमने काइक देखा, तो ये टेमनेस वगैरह कैसी रहती है?
टेमनेस में जी देखिए, टेमनेस के अंदर अगर हम बात करें तो इसकी टेमनेस एवरेज है, ये काई की कंपेयर में नहीं आ सकता है
ठीक है। तो ये तो बहुत अच्छा है अभी अपने जो देख रहे हैं ये तो।
जी। लेकिन इसको कैसा है, आप अगर दूसरी लॉरी इसके साथ रखते हैं तो फिर ये वाइल्ड होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
ठीक है। ओके।
अगर आपको इसको टेम ही रखना है तो मैं ऐसा आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको सिंगल रखिए, ये बहुत अच्छी रहती है।
दो अगर मैं टेम रखूं तो दो टेम।
दो टेम रखो तो चलता है, ये एक दोनों एक दूसरे के कंपेनियन रह जाते हैं, एक दूसरे के साथी बनते हैं।
ओके।
लॉरीज जो है वो जैसे काइक जो है ह्यूमन के साथी होते हैं, ऐसे लॉरीज जो है वो एक लॉरी और दूसरे लॉरी की ही साथी रहती है।
ओके।
नाइन्टी परसेंट जो है वो उनको एक दूसरे के साथ ज़्यादा पसंद है। तो अगर आप रखना चाहते हैं तो बेस्ट है, कोई गलत नहीं है उसमें जी, कोई इश्यू नहीं है।
अच्छा। सिंगल ओके।
ये लॉरी जो है वो बोर नहीं होते, अगर आप एक दूसरे के दो लॉरी साथ में रखेंगे तो बोरिंग नहीं होगा, उनका बोर्डम नहीं होगा। रमा करेंगे, दोनों ट्रिक्स करेंगे, आप देखोगे खुश हो जाओगे। ये भी जो है वो काइक के हिसाब से अगर आप बात करें तो ये भी काफ़ी प्लेफुल बर्ड है।
हम्म।
इनको भी केज के अंदर बहुत ज़्यादा टॉयज़ वगैरह की ज़रूरत रहती है। हर नया टॉयज़ इनके लिए एक इन्वेस्टिगेशन के बराबर रहता है।
हम्म। ओके।
आप इनको जब भी एक नया टॉयज़ दोगे तो ऐसा लगेगा कि इनको कुछ इन्वेस्टिगेशन के लिए दे दिया है और ये कुछ बहुत बड़े ऑफिसर वगैरह ना हो, उस तरीके से उसको जो है वो ट्रीट करते हैं।
जबरदस्त।
अब इसकी आ, हमने एज वगैरह जो है वो देख ली।
जी।
आ, इसके साथ साथ जो है अगर हम इसकी हैचिंग के और इसकी ब्रीडिंग वगैरह के बारे में बात करें तो नॉर्मली डव के जैसे होते हैं, दो एग्स दो चिक्स जी नॉर्मली इतना ही इनका हैचिंग रहता है।
हम्म। बस दो ही एक देखते हैं ये लोग। अच्छा। ओके।
और एज एन
इंक्यूबेशन पीरियड कितना होगा अंडों का?
वो नॉर्मली सेम ही रहता है, twenty four to twenty four to twenty seven days around same ही रहता है।
Twenty five. Okay. Okay. Okay.
और इनका जो असल में इनके जो ब्रीडिंग के टॉपिक होता है, यानी कि जो जो मेल को फीमेल को अट्रैक्ट करने का जो तरीका है वो बहुत ही लाजवाब और अजीब है।
Dance करके। हाँ।
आप उसको ऐसा लगेगा कि भाई ये पेन बहुत ही पेन में है।
हम्म।
मेल जो है वो खुद को ऐसा दर्शाता है कि भाई वो बहुत ज़्यादा पेन में है और उससे फीमेल जो है वो अट्रैक्ट होती है।
अच्छा। अच्छा।
इनके अंदर ही ये चीज़ देखने में आती है। शायद यूज़र्स को कुछ पता होगा, कुछ भी नहीं भी पता होगा।
नहीं पता होगा। दोस्तों मैं एक बात बताना चाहूँगा, इतने इंफॉर्मेटिव एपिसोड हिंदी लैंग्वेज में तो एटलीस्ट मुझे नहीं, हम लोगों को नहीं मिलते। हम जो भी मालूमात हासिल करते हैं या तो पर्सनल एक्सपीरियंस से ब्रीडर के पास से, या फिर हम जो विदेश के जो ब्रीडर हैं उनके आर्टिकल पढ़ के ये इंफॉर्मेशन मिलती है दोस्तों। तो फजल भाई जैसे जो ब्रीडर हैं या सेलर हैं उनके सैल्यूट है कि इतनी इन्फॉर्मेशन वो इकट्ठा करते हैं। ये एक पंछी प्रेमी ही दोस्तों कर सकता है। जी फजल भाई।
इसके अलावा अगर आप बात करेंगे इनके खेलने की, इनके कूदने की, तो ये नॉर्मली जो है इनको अपसाइड डाउन केज के अंदर उल्टा लटकना बहुत ज़्यादा पसंद है।
जी। जी जी जी।
इतना ज़्यादा कि कुछ कुछ वक्त तो ऐसा होता है कि ये लोग घंटों तक उल्टे लटके हुए रहते हैं।
हम्म।
आपको ऐसा लगेगा कि भाई ये मतलब क्या एज एन स्पाइडरमैन, ये कुछ कुछ घंटे तक का जो है वो कंटिन्यूस जो है वो उल्टे लटके हुए रहते हैं।
ओके।
काफ़ी शानदार कलर में रहते हैं। इसके अलावा rainbow lorry और ये जो रेड कॉलर लॉरी है, बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है। आपको मैं वो भी बता दूं कि यहाँ पर जो कॉलर के अंदर रेड आता है तो रेड कॉलर लॉरी है, अगर यहाँ पर ग्रीन आता है तो वो रेनबो हो जाता है।
हम्म। ओके।
इसके अलावा जो इनके जो पेट का जो भाग है, बेली वगैरह, जो इसके अंदर डार्क ब्लू टू ब्लैक होता है, रेड कॉलर लॉरी के अंदर डार्क ब्लू टू ब्लैक रहेगा और रेनबो के अंदर जो है वो येलो रहेगा।
हम्म।
ये इसके कलर्स जो है ये जब फ्लाई करता है तब काफ़ी इसको आदत है शोर करने की।
हाँ हाँ। ठीक है।
जब ये फ्लाई करता है तब ये चीज़ें पाड़ता है इन द वाइल्ड नेचर के अंदर।
ओके। हाँ हाँ हाँ।
और बजट की अगर हम बात करें तो इसके पहले जब ये चिक्स था तब हमने इसकी वीडियोस बनाई हुई थी, तब ये ये वही चिक्स है जो हमने सिक्सटी वाले में बनाई थी, बराबर।
हाँ हाँ हाँ। जी।
तो इसका अभी विथ डीएनए है, बिल्कुल कंप्लीट खा पी रहा है, तो इसका ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ मैं कोट कर रहा हूँ, ठीक है।
हम्म। ठीक है।
और फुल्ली टेम्ड है, आप देख सकते हैं। आ, लोगों को कुछ मिथ है, जैसे कि उसमें कुछ हकीकत भी है और कुछ मिथ भी है। जैसे फॉर एक एग्जांपल के कुछ लोग बोलते हैं कि भाई लॉरी की जो पूरे घर के अंदर गंदा करता फिरता है ये वो कुछ वगैरह, इसकी फीडिंग के रिलेटेड कुछ मिथ चल रहे हैं, बराबर।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो मैं उसको थोड़ा सा क्लियर करना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि इसको फीडिंग के अंदर आपको कोई इशू आता है।
हम्म। हम्म।
इसके दो टाइप के फीड आते हैं, और वो दोनों टाइप के फीड जो है वो मार्केट में अवेलेबल है full. In the nature, nature के अंदर ये जो है लिक्विड ज़्यादा प्रीफर करते हैं, जूस वधारे ज़्यादा प्रीफर करते हैं।
अच्छा।
इसके अलावा जो फूल होते हैं उसका रस ये लोग पीते हैं।
हम्म। हाँ।
बट हम अभी हम यहाँ पर तो ये सब प्रोवाइड नहीं कर सकते। हाँ, जूस वगैरह जो है वो हम दे सकते हैं इनको, बट अब जो है वो काफ़ी कंपनीज, काफ़ी ब्रांड जो है वो आ चुकी है मार्केट के अंदर, वो उनने इसका जो फूड है वो लॉन्च कर चुके हैं।
अच्छा।
हम किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रहे, लेकिन काफ़ी ब्रांड्स है जो इनको दे रही है।
ओके।
तो इनका जो फीड के बारे में बात चल रही है तो इनका आप दे सकते हैं नेक्टर और पोलन। नेक्टर जो है वो इनका अगर आप वेट मिक्स आएगा, वेट मिक्स यानी इनका फूड आता ही है, आप उसको पानी के अंदर मिक्स करके दोगे तो वो नेक्टर हो गया।
हम्म। हाँ।
और इसके अलावा पोलन जो है वो इसका ड्राई मिक्स है। दोनों चीज़ें ज़रूरी है। इसके अलावा आप एप्पल और पेरी और हर टाइप का फ्रूट जो है वो आप इसको दे सकते हैं, कोई इसमें इश्यू नहीं है।
मैं एक चीज़ पे जाना चाहूँगा, जैसे पेरेट्स है और लोरीकेट है, तो इसमें डाइट किस तरीके से अलग है वो खास बताइए।
जी देखिए, इसके ऊपर हमने एक स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है वेजिटेबल्स वर्सेस फ्रूट्स के बारे में।
ठीक है
तो मैं आपको बताऊं कि भाई ये जो है ये लॉरी किट है, बराबर। पैरोट्स को जो है वो आप वेजिटेबल्स ज़्यादा देना चाहिए, वो उनके लिए बहुत बेहतर है। उसके ऊपर पूरी वीडियो है, आप जाके चेकआउट कीजिए।
जी।
और लॉरी किट जो है वो स्पेशल फ्रूट्स और जो जूसी जो आइटम है, बराबर, जिसे हम लिक्विड फॉर्म में कहते हैं, उसे ज़्यादा प्रीफर करती है, तो आप वो दे तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये पूरी स्पीसीज अलग है, आप उन दोनों को मिक्स नहीं कर सकते हैं।
जूसी ओके, ठीक है। तो थोड़ा सा डाइट का डाइट का पोर्शन बताएंगे, जैसे हम 25 टू 30% जो है सीड्स रखते हैं पेरोट में, तो इनमें सीड्स की मात्रा या पेरोट्स की मात्रा वो थोड़ा सा पोर्शन बताएंगे तो लोगों को जानकारी मिलेगी इससे।
जी देखिए, वैसे तो इनको 100% एज एन जूस देना बेहतर है। अगर आप इनको आ, कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप इनको इस टाइप से फीड देते हैं कि मान लीजिए आप इनको लिक्विड फॉर्म में ज़्यादा देते हैं, हंड्रेड परसेंट आप लिक्विड फॉर्म में देते हैं तो उससे कोई नुकसान नहीं है, बराबर।
अच्छा, नुकसान नहीं होगा ना उससे, मतलब फ्रूट्स से? ओके ओके, नुकसान नहीं, ओके,
इसके साथ साथ आप, मैंने आपको बताया ड्राई के अंदर आप पोलन ड्राई इसका दे सकते हैं आप, बट थोड़ा बहुत अगर सीड खाते हैं तो कोई इश्यू नहीं है इसके अंदर, आप दे सकते हैं, प्रोवाइड कर सकते हैं।
कोई इश्यू नहीं है। मतलब वो थर्टी परसेंट का जो रेशियो इतना सारा नहीं, बट ten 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 percent के अराउंड।
वो इसमें टेन परसेंट का अराउंड रह सकता है, कोई बड़ा इश्यू नहीं है इसमें।
ओके, तो ये बात दोस्तों नोट करनी है आप लोगों को।
इसका जो केज साइज़ की अगर हम बात करें तो मैं आइडियल केज की बात कर रहा हूँ, जिसके अंदर आप आराम से एक लॉरी को रख सकते हैं। लेकिन लॉरी आप इससे, आप इसकी अगर कॉलोनी देते हैं बड़ी जंबो साइज़ में तो वो ज़्यादा बेहतर है। तो आइडियल केज साइज़ की अगर हम बात करें तो twenty by twenty by twenty four, बीस बाई बीस बाई चौबीस जो है वो इसको जो है बेहतर है, बेस्ट इनके लिए है, आइडियल केज साइज़ है ये।
ठीक है, ओके
बाकी इसको आप एक एवियरी के तौर पे दे सकते हैं, जितना लार्जर दोगे आप उतना इसके लिए बेटर है। वो तो हर बर्ड के लिए, लेकिन इसके लिए खास, क्योंकि ये जो है वो फ्लॉक्स में उड़ना पसंद करते हैं।
ओके ओके।
ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है वो काफ़ी झुंड में देखे जाते हैं जी, काफ़ी झुंड में देखे जाते हैं, झुंड में रहते हैं।
अच्छा, झुंड में देखे जाते हैं ये, बड़े बड़े फिर भी झुंड में रहते हैं। ओके,
और वहाँ के जो फार्मर्स हैं वो इसे पसंद नहीं करते।
हम्म।
हालांकि ये बहुत खूबसूरत बर्ड है, लेकिन वहाँ का फार्मर जो है वो इसे पसंद नहीं करते, क्योंकि उनकी खेती वगैरह जो है, ये फ्रूट्स वगैरह उनको थोड़ा बहुत नुकसान पहुँचाते रहते।
सही बात।
तो इसके अलावा अगर आप काइक जैसा सेम है, अगर आप इसको टाइम नहीं दे सकते तो प्लीज़ डोंट बाय इट, आप इसको बाय ना करिए। आपको अगर टाइमिंग है, आप अगर उसको टाइम दे सकते हैं, आपके पास आ, आ, इतना मतलब आप प्रेफर करते हैं कि भाई हाँ कम से कम आप दिन का आधा घंटा या थोड़ी देर के लिए आपके बच्चे जो है घर में इसको खुला रख सकें, तो फिर आप इसको प्रेफर करिए।
हम्म। ठीक है।
ये बहुत ही प्यारा बर्ड है, बहुत ही खूबसूरत बर्ड है। मैं एज एन भले इसकी सारी जो भी लोग बोल रहे हैं कि भाई अच्छा, कुछ लोग ऐसा बोल रहे हैं कि भाई ये जो है ना ये गंदा काफ़ी करता है, केज के बाहर जो है वो आ, मतलब ऐसे ही जब गंदा करेगा पू करेगा तो केज के बाहर करेगा, ऐसा उसके अंदर कुछ मिथ है।
ठीक है।
लेकिन इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन में ये है कि आप केज है, केज के बाजू में एक्रेलिक थोड़ा सा कुछ भी सपोर्टिव के तौर पे रख दीजिए। नाइन्टी परसेंट क्या होता है कि ये केज के अंदर नीचे की साइड में आकर ही करता है, बराबर। तो आप मान लीजिए कि ये दो फुट का केज है, दो फुट के अंदर आप नीचे छः इंच या सात इंच कुछ भी ऐसा एक्रेलिक के थोड़ी सी सपोर्टिव कर लीजिए, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।
ठीक है।
तो ये कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं है, इजीली हम ये चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं। और फीडिंग का जो है वो भी काफ़ी ईजी है, आप इसको फीड में लिक्विड दे सकते हैं, नेक्टर है, <clears throat> पोलन है, जो भी है वो आप दे सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगी वो फजल भाई ने दे दी। अभी ये अवेलेबल है और ऐसे फ्यूचर में पीसेस अवेलेबल रहेंगे,
जी बिल्कुल, मेरे पास अभी दो पीसेस और पड़े हैं, मैं एक सेकंड में आपको बता दूं। इसके पहले भी उन्होंने मेरे पास अभी दो पीसेस और पड़े हुए हैं, red collar lory and Swainson lory जो है ये मेरे पास अभी अवेलेबल है।
बता दो।
ये स्वानसन लॉरी है, देखिए यहाँ पर आप दोनों को डिफरेंट हेड के कलर पर से पता चल जाएगा। ये जो है ये जी ये ब्लू पे जा रहा है और ये थोड़ा पर्पल पे जा रहा है।
लाइट है।
तो ये जो पर्पल पे जा रहा है ये सेम है, ये रेड कॉलर लॉरी है, ये स्वानसन लॉरी है।
अच्छा
ये दो पीस भी मेरे पास अभी अवेलेबल है, अगर कोई बुक कराना चाहे तो प्री बुकिंग हो सकती है।
ठीक है।
जी
तो दोस्तों जो भी खरीदना चाहते हैं प्री बुकिंग के लिए फजल भाई को आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि एपिसोड आपको पसंद आया होगा। आपकी कोई भी डाउट्स है, जो चीज़ हमने शायद कवर करना रह गई हो, तो आप कमेंट कर दीजिएगा। फजल भाई आप लोगों को दोस्तों कमेंट का रिप्लाई करने की ट्राई करेंगे। तो फजल भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ठीक है।
थैंक you.
ऐसे एपिसोड दोस्तों बहुत कम देखने को मिलते हैं, तो इसको प्लीज़ शेयर करके आप हमारी भी हेल्प करिए और दूसरे ब्रीडर्स की भी हेल्प करिए। तो मिलते हैं अगले एक्साइटिंग एपिसोड में।
जी बिल्कुल। और एक लास्ट कमेंट्स मैं करना चाहूँगा कि जो भी जो है अगर कोई बंदा मुझसे कांटेक्ट करता है इस बर्ड के लिए, तो मैं स्पेशलाइज बताना चाहूँगा कि अगर मुझसे कांटेक्ट करता है या किसी से भी कांटेक्ट करता है, बहुत ही खूबसूरत बर्ड है ये।
जी। ठीक है, हाँ
और स्पेशलाइज कलर के बारे में अगर आप शायद दिखा सकते हैं ये कलर। और
दोस्तों अमेजिंग कलर्स हैं यार, अंडर विंग्स इसके बहुत ही खूबसूरत, शायद इसीलिए नाम रखा गया है rainbow lorikeet, rainbow lorry है राइट?
जी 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 रेनबो लॉरी और ये है रेड कलर लॉरी, दोनों में बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है।
ओके ओके ठीक। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एक्साइटिंग एपिसोड में, तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।